और इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको दिखा रहा है बाबरी मस्जित का निर्मान जहां मस्जित बनाई गई थी वहाँ जमीन के नीचे जो ढाशा मिला था वो इसलामिक नहीं था मस्जित अगर औरंग्देम ने बनवाई थी तो उसका नम बाबरी क्यों था सब हमारी मस्जित गिराना चाहते हैं इस मुल्क ने ये साबित कर दिया है कि वो हम कम तादादी हम छोटी जमात के लोगों का सबसे बड़ा दुश्मन है हमने ना कभी आक्रमन किया ना ही अधिक्रमन किया ना किसी की धर्थी छीनी ना किसी की सब भेदा का संखार किया हमारा धर्म सनातन है हमने किसी की जमीन नहीं ली खुद की जमीन बचा भी तो नहीं पाए हमने कभी किसी को गुलाम नहीं बना खुद को गुलाम बनने से रुख भी तो नहीं पाए जब मनमिर तोड़ा गया था तो हिंदू चुक था किसी खटना दुरगटना पुर मौन दो मिनट का हो सकता है चार सो साल का नहीं राम मंदिर हमारी लिए एक सांस्कृतिक दरोहर है लेकिन कुछ लोग इस बात से सहमत नहीं है कि वो श्री राम की जन्म भूमी है अगर हमसे हमारी मसिदे चीनी गई तो इसका अंजाम बहुती खौफ नाखोगा हम कोई जुगाली करने वले जानुवर नहीं है जिसे अब कलमा पढ़कर काड़ देगे अपने ही टेश में अपने ही अभिकारों के लिए हिंदू दरदर की ठोकरे खारा और भारत सिर्फ कुछ हिंदू का नहीं संपूर्ण भारत हिंदू है जेश्रीराँ देखें धरची को कोई शिचीनी आनी चाहिए पाउपटकने से पाइल नहीं ठूटती तांड़ करना पड़ता है हिंदू को हिंदू बनाए रखने वाला कोई नहीं था सवाए उनकी अपनी आस्था के जेश्रीराँ जेश्रीराँ छे, नौ और पाच ये तारीखों के अंक श्रीराम में आस्था रखने वालों के लिए पवितरंक बन गए इसी लक्ष को इसी जीवन में अरजीत करूँगा जिस दिन मंदिर बनेगा तभी उस मंदिर में उजन के लिए जाऊँगा जेश्रीराँ